हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम Vishal है and welcome to my channel programming with Vishal. Friends, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि अगर हमें Flutter में Carousel Slider ऐड करना हो तो किस तरीके से हम उसे कर सकते हैं। Carousel Slider का मतलब बेसिकली ये है कि अगर आप अभी स्क्रीन पे देख रहे हैं कि एक मैंने ऑलरेडी डेमो बनाया हुआ है, तो ये हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे हम इसे एग्जीक्यूट करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो ये ऑटो प्ले हो रहा है, अपने आप जो इमेजेस है वो रोटेट हो रही है, जो आपकी मेन इमेज है वो बाकी इमेज से थोड़ा सा इनलार्ज होके आई हुई है। तो यही चीज हम देखेंगे कि कैसे हम इसको आज बनाने वाले हैं। आज का वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आए तो प्लीज उसको लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज उसे Subscribe कर लीजिए। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली चीज तो ये कि हम लोग एक यहाँ पे पैकेज का यूज करने वाले हैं, जो पैकेज का नाम है Carousel Slider. अगर मैं इसमें इंस्टॉलिंग में जाऊं तो ये मुझे बताता है कि इसको क्या-क्या चाहिए। एक तो इसे डिपेंडेंसी चाहिए यहाँ पे, और जब ये डिपेंडेंसी हम हमारे कोड में ऐड कर लेंगे इसके बाद हमें एक बार Flutter pub get को कॉल करना है, और इंपोर्ट करने के लिए ये हमारे पास कोड पड़ा हुआ है इंपोर्ट करने के लिए। सो अगेन हमेशा की तरह मैं बिल्कुल जीरो लेवल से आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे हम इसको ऐड करेंगे। सो फ्रेंड्स, मैंने एक यहाँ पे मेन डॉट डार्ट नाम से मेरी एक एम्प्टी फाइल अभी रखी हुई है, और जो हमारा pubspec.yaml होता है उसको मैंने यहाँ पे ओपन किया हुआ है। सबसे पहला काम जो हमारा Carousel Slider के लिए डिपेंडेंसी है हम उसको लेते हैं, तो मैंने इसको यहाँ पे कॉपी करा और जो मेरे यहाँ पे डिपेंडेंसी का सेक्शन है इसके अंदर जो Flutter है इस पे मैंने इसको बेसिकली यहाँ पे ऐड कर दिया। ये ध्यान रखना पड़ेगा आपको, जो Flutter है जो आपका उसी के साथ में उसी लेवल पे आप लोग ये Carousel Slider को बेसिकली ऐड करेंगे। इसको मैं एक बार सेव कर लेता हूं, और सेव करने के बाद एक बार हम चलते हैं हमारे विजुअल स्टूडियो के टर्मिनल पे। तो मैं चलता हूं यहाँ पे न्यू टर्मिनल, और इसके बाद यहाँ पे इसने बोला है कि Flutter pub get को हम लोग एक बार कॉल करा लेंगे। चलिए इधर चलते हैं हम और एक बार हम इसे कॉल करा लेते हैं, जिससे अगर कोई भी हमारी डिपेंडेंसी या कुछ चीज़ है वो हमारे पास आ जाएगी। चलिए ये भी हो गया, इसे एक बार बंद कर लेते हैं। अब जो हमारा रेगुलर काम है ऐप बनाने का, सबसे पहले हम वो बना लेते हैं। सबसे पहले जो हमारा पैकेज है मैं उसे इंपोर्ट कर लूंगा, और उसी के साथ में जो हमारा ये कैरोजल के लिए भी पैकेज चाहिए मैं इसको भी लेके इंपोर्ट करा लेता हूं। दो पैकेज मेरे यहाँ पे आ गए। इसके बाद हमने यहाँ पे वॉइड मेन लेके आए, और वॉइड मेन के अंदर हम लोग ले आए हमारा रन ऐप, और रन ऐप के अंदर मैं ले आता हूँ यहाँ पे मेरा जो मटेरियल ऐप है उसको हम लोग यहाँ पे रिटर्न कराएंगे, मटेरियल ऐप। और मटेरियल ऐप क्या लेगा, हमारा होम लेगा। होम के अंदर मैं यहाँ पे कोई भी एक फंक्शन कॉल करा लेता हूँ। लेट्स मैंने बोल दिया यहाँ पे माई स्लाइडर। अभी एक बना लेते हैं हम माई स्लाइडर नाम से, और इसको मैं इधर बंद कर लेता हूँ।
एक हमने बनाई क्लास, इसको एक्सटेंड करा लेते हैं और इसको करा लेते हैं स्टेटलेस विजिट से, क्योंकि कोई डायनामिक कंटेंट तो हमारा यहाँ पे आ नहीं रहा है। मेथड को ओवरराइट कराएंगे और एक बार ये देख लें कि ये क्या बोल रहा है। अच्छा, ये बोल रहा है कि ये अभी तक जो है यूज़ नहीं किया है हमने, ठीक है, कोई बात नहीं, अभी इसको आगे यूज़ करेंगे। और यहाँ पे मैं रिटर्न करा लेता हूँ स्कैफोल्ड को। स्कैफोल्ड और क्या क्या लेगा, एक तो ले लेते हैं यहाँ पे ऐप बार। चलिए ऐप बार की भी कोई ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली हम चलते हैं बॉडी में और बॉडी के अंदर सेंटर में मैं फिलहाल के लिए एक टेक्स्ट डाल देता हूँ चाइल्ड, और इसमें एक टेक्स्ट डाल देते हैं टेक्स्ट, और टेक्स्ट के अंदर मैं डाल देता हूँ हेलो, ये टेक्स्ट। तो जो बेसिक ऐप होती है सबसे पहले चलते हैं इसको एग्जीक्यूट करते हैं और उसके बाद हम आगे देखते हैं। तो ये हमारा कुछ इस तरीके से यहाँ पे एक आउटपुट आ गया। जो हमारे पास ये चाइल्ड है, इस चाइल्ड की जगह पे जो हमने पैकेज को यूज किया था उसको मैं यहाँ पे यूज करूंगा और मैं यहाँ पे लेके आ जाता हूँ मेरे कैरोसल को। तो मेरा Carousel Slider आ गया यहाँ पे, एक शायद एक्स्ट्रा ओपन हो गया हमारा यहाँ पे ब्रैकेट। चलिए Carousel Slider आ गया हमारा यहाँ पे। तो Carousel Slider जो है दो चीजें लेता है यहाँ पे, एक लेता है ऑप्शंस। ऑप्शंस में हम लोग अभी के लिए खाली जो हमारा कैरोसल है उसकी हाइट दे देते हैं, तो उसके लिए मुझे चाहिए कैरोसल ऑप्शंस। तो यहां पे मैं बता देता हूं कि जो इसकी हाइट है लेट से 400 हम दे देते हैं इसकी हाइट को। चलिए अगर आप माउस ओवर करेंगे यहाँ पे तो बोलेगा ये कि दो चीजें रिटर्न करता है, एक तो ये ऑप्शन और एक आइटम। आइटम में हम लोग ये बताएंगे बेसिकली कि क्या इसके अंदर हम रखने वाले हैं। तो मैं क्या करता हूं कि एक यहाँ पे वेरिएबल बना लेता हूं मेरा, तो एक यहां बना लेते हैं हमारा फाइनल और एक हम बना लेते हैं हमारा डेटा के लिए। तो मैं एक वेरिएबल बना लेता हूं सोर्स, जो कि होगा हमारा लिस्ट टाइप का LIST, और इसके अंदर मैं हमारा जो डेटा है वो बेसिकली डाल लेता हूं। तो पहले क्या करेंगे हम लोग, इमीडिएटली इमेज नहीं लेते, पहले मैं आपको बेसिकली कलर के साथ बताता हूं, उसके बाद हम लोग यहाँ पे इमेज को ले लेंगे। तो मैंने बोला कि एक कलर है मेरा रेड, कलर्स डॉट एक हो गया ब्लैक, कलर्स डॉट एक हो गया हमारा येलो। तो मैंने यहाँ पे तीन बेसिकली कलर ले लिए हैं यहाँ पे, जो हमारा डेटा डिस्प्ले करने के लिए यूज होंगे। तो इसके बाद हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं ऑप्शन के बाद इसको थोड़ा सा अलाइन कर लेते हैं, ये थोड़ा सा अलाइनमेंट इसका हिल गया।
इसको मैं कर देता हूं इधर। चलिए ये आ गया, ऑप्शन आ गया। ऑप्शन के बाद हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं आइटम। आइटम में हम लोग क्या क्या करेंगे, सारी चीजें हमारी इसी के अंदर जाने वाली हैं। तो सबसे पहले जो हमने ये सोर्स नाम से वेरिएबल बनाया था, मैं इसका यूज कर लूंगा। तो मैं बोलूंगा जो हमारा सोर्स है डॉट मैप, और इसके आगे ये जो मैप हमने लिखा था इसके आगे मैं कोई भी एक डाल देता हूं, लेट से आई डाल देता हूं। तो ये यहां से हमारा क्या करेगा, ये एक लूप में एक तरीके से चलना जो है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। और ये थोड़ा मैं इसको ना चेंज कर देता हूं, इसको आगे आगे जैसे मुझे जरूरत पड़ेगी मैं वैसे वैसे ब्रैकेट लगा लूंगा। तो मैं ले आया यहाँ पे इसे मैप, और हमारे पास एक आ गया यहाँ पे आई। चलिए ये एरर क्या दे रहा है एक बार मैं देख लेता हूँ इसे। सॉरी, यहाँ पे एक और ब्रैकेट आना चाहिए था एक्चुअली मेरा। इसके बाद हम लोग नीचे जैसे जैसे हमें ब्रैकेट की जरूरत पड़ेगी मैं ऐड करता रहूँ, क्योंकि मुझे थोड़ा सा ना कंफ्यूजन हो जाता है इससे। तो एक हम ले आते हैं यहाँ पे रिटर्न करा लेते हैं बिल्डर को, return B U I L D E R, हमारा यहाँ पे आ गया बिल्डर। और ये जो बिल्डर के अंदर है हमारे पास कुछ डेटा जाएगा। तो सबसे पहले मैं बोल देता हूँ ये जो बिल्डर है हमारा B U I L D context, build context आ गया हमारा यहाँ पे। और बिल्ड कॉन्टेक्स्ट के अंदर हम हमारा जो डेटा है वो डाल देंगे। तो यहाँ पे मैंने बोला कि रिटर्न किया जाए एक कंटेनर को। कंटेनर के अंदर हमारा क्या क्या आएगा, कंटेनर के अंदर जो हम लोग ये रिटर्न करा रहे हैं, तो यहाँ पे मैं एक तो डाल देता हूं सबसे पहले कि क्या जो डेटा था हम वो दिखा रहे हैं। तो हमने यहाँ पे बोला डेकोरेशन, डेकोरेशन का यूज करेंगे हम डेटा डिस्प्ले करने के लिए। तो मैंने बोला यहाँ पे बॉक्स डेकोरेशन, और बॉक्स डेकोरेशन के अंदर आ, मैं डाल देता हूं यहाँ पे कि जो हमारा कलर है, क्योंकि कलर का यूज कर रहे हैं हम, तो मैंने बोल दिया कलर आए, खाली कलर आई बस बोला मैंने, और मैंने यहाँ पे कुछ भी नहीं बोला। इसके बाद खाली हमें ये करना पड़ेगा कि ये जो हमारे ब्रैकेट्स हमने बनाए हैं ये हमें थोड़े से बंद करने पड़ेंगे। और ये जो हमारा है इधर मैं डाल देता हूं डॉट टू लिस्ट। होपफुली हमारा ठीक होगा। ये कुछ एरर दे रहा है, एक तो कंटेनर के बाद मेरा ये बंद होगा और एक बिल्डर के बाद मेरा ये बंद होगा। चलिए आई होप कि कोई एरर है नहीं हमारी यहाँ पे। चलिए अगर एरर होती तो हमारी यहाँ पे दिख जाती। तो मैं इसको इधर बंद करता हूँ और एक बार इसे हॉट रीलोड करके हम लोग चेक करते हैं कि क्या आउटपुट आ रहा है। देखिए जैसे ही मैंने ये करा तो अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो हमारे ये कलर के साथ बेसिकली डेटा आना शो हो गया और कैरोजल का जो इफेक्ट है आपके पास वो भी आ गया। अभी तक मैंने यहाँ पे कोई भी स्टाइलिंग यूज नहीं की है, इसलिए आपको ये जो होगा थोड़ा सा खराब तरीके से भी दिखाई दे रहा है। स्टाइलिंग के लिए क्या करेंगे हम लोग, जो हमने यहाँ पे कंटेनर बनाया था इसके अंदर हम लोग स्टाइलिंग बेसिकली कर सकते हैं। सबसे पहली चीज मैं एक तो ले आता हूं यहाँ पे मार्जिन को, और मार्जिन जो हम लोग लेंगे यहाँ पे वो ले लेंगे एज, और इसको मैं ले लेता हूँ सिमेट्रिक, और इसमें मैं डाल देता हूँ बेसिकली हॉरिजॉन्टल से लेना है हमें, और कहाँ गया हमारा, इसको मैं नेक्स्ट लाइन में ले लेता हूँ और थोड़ा सा ले लेते हैं यहाँ पे, लेट्स से 2.0 कर देते हैं। एक बार देखते हैं इसे रन करके, थोड़ा सा स्पेस आ रहा है, मुझे और चाहिए तो मैं इसको लेट से 5 कर देता हूँ। एक बार देखते हैं, थोड़ा सा स्पेस जो है वो बढ़ जाना चाहिए, नहीं बढ़ा नहीं है। देखिए चलिए थोड़ा स्पेस बढ़ गया, जितना स्पेस मुझे चाहिए था उतना जो स्पेस है बेसिकली मेरा यहाँ से बढ़ गया। इसके बाद थोड़ा सा इसको और अलाइन कर लेते हैं। उसके लिए एक तो मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, ये देखिए जो आ रहा है ये अभी ऑटो प्ले नहीं है, अपने आप चल नहीं रहा है। उसके लिए हमारे पास कैरोजल ऑप्शन के अंदर अलग अलग पैरामीटर्स होते हैं। तो एक होता है हमारे पास ऑटो प्ले, इसको मैं कर देता हूँ ट्रू। देखिए जैसे ही ट्रू करा तो अब अगर आप देखेंगे ये अपने आप चलना शुरू हो जाएगा। देखिए अपने आप चल रहा है। ये सेंटर वाला जो है ये मुझे थोड़ा सा बड़ा चाहिए, इनलार्ज करके चाहिए, तो उसके लिए भी हमारे पास प्रॉपर्टी है और वो हमारे पास होती है इनलार्ज सेंटर पेज, और इसको अभी हम बोल देते हैं ट्रू। देखिए अब ये देखिए क्या करेगा, अगर आप देखोगे तो ये बीच वाले को बड़ा कर रहा है और उसके जो पीछे वाले हैं उनको छोटा कर ले रहा है। देखिए कितना सिंपल है। अगर कोई टेक्स्ट डालना है आपको, टेक्स्ट भी डाल सकते हैं, आपको कोई रोक थोड़ी सकता है अगर आपको कुछ ऐड करना है तो। टेक्स्ट डालने के लिए भी जो हमने कंटेनर बनाया है नीचे उसके अंदर हम हमारा जो कोई भी डेटा है वो बेसिकली डाल सकते हैं। तो कंटेनर में ये हमारा डेकोरेशन था और डेकोरेशन के बाद हमारे पास चाइल्ड है। चाइल्ड में लेट से मैंने डाल दिया टेक्स्ट और यहां डाल दिया हेलो, सेव, और यहाँ पे आपका जो हेलो है वो आ जाएगा। पर जो इसकी विड्थ है अभी बेसिकली हो गई यहाँ पे थोड़ी सी गड़बड़, तो उसको भी हम मैनेज कर सकते हैं। उसके लिए मैं यहाँ पे जो कंटेनर की विड्थ है वो मैनेज कर सकता हूँ। तो मैं बोल सकता हूँ विड्थ, और ये हम लोग मीडिया क्वेरी से ला रहे हैं क्योंकि हर स्क्रीन के अकॉर्डिंग हमें इसको मैनेज करना है। तो मैंने यहाँ पे बोला media query dot of context dot size dot width. Save करेंगे एक बार इसे। अब आप देखिए आपका ये जो था प्रॉपर आ गया। इसको भी अगर टेक्स्ट को अलाइन करना है, सेंटर में करना है, वो सब आप कर सकते हैं। यहाँ पे स्टाइलिंग देके मैनेजेबल है वो, पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट वो टेक्स्ट नहीं है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे इमेजेस लेके आना। तो इमेजेस लाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, ये जो हम लोगों ने यहाँ पे एरे बनाया था इस एरे को हटा के मैं एक इमेज का ऑलरेडी मेरे पास एरे है वो ले आता हूँ। तो जो मेरा इमेज का एरे है मैं यहाँ लाता हूँ और उसे ऐड कर लेता हूँ। मैंने ऑलरेडी इमेजेस जो है इसमें डाली हुई है। सो इमेज यूआरएल नाम से मैंने यहाँ पे एक लिस्ट बेसिकली बनाई हुई है। इसको मैं एक बार लिस्ट कर देता हूँ। ये हमने लिस्ट बनाई हुई है, इसका मैं यहाँ पे यूज कर लूंगा।
तो इसका यूज कैसे करेंगे? इसका यूज भी सिंपल है, बस ये जो कंटेंट हमारा आ रहा था, ये हमने जो लिखा था यहाँ पे सोर्स के साथ हम लेके चल रहे थे, इस बार हम इमेज यूआरएल के साथ लेके चलते हैं और यहाँ पे कर देते हैं इमेज पाथ। इमेज पाथ। अब इमेज पाथ जब हमने किया तो ये जो आई है ये यहाँ पे बोलेगा भाई अब तो मुझे कुछ पता ही नहीं, क्योंकि ये तो हमने किया था कलर के लिए यूज, तो इसको मैं यहाँ से हटा दूंगा। इनफैक्ट बॉक्स डेकोरेशन की मुझे फिलहाल कोई ज़रूरत ही नहीं है, तो मैं इसको हटा ही देता हूं। दोबारा इसको भी जब ज़रूरत पड़ेगी तो ऐड कर लूंगा। चाइल्ड में हम लोगों को इमेज कॉल करानी है, तो मैं यहां पे इमेज कॉल कराने के लिए बोल सकता हूं इमेज डॉट नेटवर्क, नेटवर्क से ही करानी है हमें, और इसके अंदर मैं जो मेरा इमेज का पाथ है वो कॉल करा सकता हूं। एक बार सेव करेंगे और अभी एक बार देखते हैं, थोड़ा सा लोड होने में इमेजेस टाइम लगेगा। और अब जो हमारे पास बॉक्स आ रहा था उसकी जगह पे अब हमारे पास यहाँ पे इमेज आ गई। रेडियस अगर आपको यहाँ पे लेके आनी है तो उसके लिए आपके पास बॉक्स रेडियस करके, बॉर्डर रेडियस करके ऑप्शन होता है, उसका भी बेसिकली आप यहाँ पे यूज अगर करना चाहें तो आप यूज कर सकते हैं। एक बार फ्रेंड्स मैं आपको लेके चलता हूं फिर से हमारी जो ये Carousel Slider की जो लाइब्रेरी है यहाँ पे, पैकेज है सॉरी एक्चुअली, तो यहाँ पे भी अगर आप जाएंगे तो सारी चीजें आपको ऑलरेडी मिल जाएगी। देखिए जैसे कि हम लोगों ने यहाँ पे विड्थ का यूज करा, मार्जिन का यूज करा, डेकोरेशन का यूज किया था। ऑप्शन के अंदर ये जो हम लोग यहाँ पे ऑप्शन बना रहे हैं, कहाँ गया, ये रहा हमारा ऑप्शन। इस ऑप्शन के अंदर क्या-क्या पैरामीटर्स हैं वो आपको सारे यहाँ पे मिल जाएंगे, जैसे कि हाइट है, एस्पेक्ट रेशियो है, व्यू पोर्ट है, इनिशियल पेज है, स्क्रॉल करना है, ऑटो प्ले, रिवर्स, ये सारे के सारे आपको ऑप्शन भी बेसिकली यहाँ पे मिल जाएंगे। जब भी आपका पेज चेंज होता है तो अगर आपको कोई इवेंट एग्जीक्यूट करना है आप वो भी कर सकते हैं। सो, जो पैकेज है आपका, अगर आप यहाँ पे भी जाएंगे तो आपको देखिए परफेक्ट तरीके से सारी चीजें मिल जाएंगी यहाँ पे भी। सो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो कैरोजल के बारे में, किस तरीके से हम उसे Flutter में ऐड कर सकते हैं। I hope जो मैंने आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश करी है आपको समझ आया होगा। कहीं पर फ्रेंड्स कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है तो प्लीज वीडियो के कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा कि आपके इश्यू को रिजॉल्व कर सकूं। वीडियो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज उसको लाइक और शेयर जरूर करिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को Subscribe नहीं किया है तो प्लीज उसे Subscribe कर लीजिए। Thank you.